अस्सलाम वालेकुम। तो स्वागत है आप सभी का Gyapan academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। और आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को पढ़ाने वाली हूँ ट्वेल्थ क्लास के उर्दू के कहकशां के किताब से चैप्टर नंबर 17, जिसका नाम है ham nahi jaante। चैप्टर का क्या नाम है? ham nahi jaante, जो कि एक नज़्म है यानी कि कविता है, और वो भी नहीं तो ये इतालवी ज़ुबान में लिखा गया नज़्म है, यानी कि इटालियन भाषा में, इटालियन लैंग्वेज में लिखा गया है। और लिखने वाले कौन है? yojino montale, यानी कि इस नज़्म के जो कि इतालवी ज़ुबान में लिखा गया है, इस नज़्म के लेखक मुसन्निफ़ हैं yojino montale। क्या है? yojino montale। तो yojino montale इस नज़्म को इतालवी ज़ुबान में, इटालियन भाषा में लिखे हैं। लेकिन जब इस नज़्म को yojino montale इतालवी ज़ुबान में लिख दिए तो इतालवी ज़ुबान से उर्दू ज़ुबान में ट्रांसलेट यानी कि तर्जुमा करने का काम zahidah zedi ने किया था। ठीक है, तो इतालवी ज़ुबान से इस नज़्म को उर्दू में ट्रांसलेट किसने किया, किसने तर्जुमा किया? तो zahidah zedi ने। इसीलिए zahidah zedi को ट्रांसलेटर यानी कि मुतर्जिम कहा जाता है। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर से तीन सवाल बनता है जो कि आप लोगों के ऑब्जेक्टिव में पूछता ही पूछता है। पहला सवाल कि ham nahi jaante नाम का ये जो नज़्म है ये किस ज़ुबान का नज़्म है? ठीक है, तो ऑप्शन में दिया रहेगा इतालवी, इतालवी ज़ुबान का नज़्म है, तो आप लोग को इतालवी टिक कर देना है। दूसरा क्वेश्चन ये बनता है कि ham nahi jaante इस नज़्म के मुसन्निफ़ यानी कि लेखक कौन है, तो ऑप्शन में दिया रहेगा yojino montale, तो ये आप लोग लगा दीजिएगा। तीसरा क्वेश्चन ये बनता है कि ham nahi jaante नाम के इस नज़्म के मुतर्जिम यानी कि ट्रांसलेटर कौन है, यानी कि इसको इतालवी ज़ुबान से उर्दू भाषा में, उर्दू ज़ुबान में किसने ट्रांसलेट किया, तो zahidah zedi ने किया था। zahidah zedi क्या है? मुतर्जिम है यानी कि ट्रांसलेटर है ये। ठीक है, तो ये याद रखना है आप लोगों को, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में कितना बार पूछा गया है ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में। ठीक, तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पर दो लोगों के बारे में पढ़ेंगे, एक तो मुसन्निफ़ लेखक yojino montale के बारे में, उसके बाद से zahidah zedi जो कि ट्रांसलेटर है, मुतर्जिम है, इनके बारे में पढ़ेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले yojino montale जो कि लेखक हैं इनके बारे में समझिए। देखिए ये 20वीं सदी के शायर हैं, 20वीं सदी, 20वीं शताब्दी या फिर सदी बोलिए, बात एक ही, आप लोग समझते होंगे। एक से लेकर 100 साल के बीच के समय को हम लोग बोलते हैं एक शताब्दी। उसी तरह 1900 से लेकर 2000 साल के बीच के समय को कहते हैं 20वीं शताब्दी। तो भले ही yojino montale की पैदाइश 1896 में हुई थी, 1896 में हुई थी, लेकिन ये शायर किसके हैं? 20वीं सदी के शायर हैं, यानी कि ये शेर व शायरी करना शुरू किए थे उन्नीस सौ, मतलब उन, सन 1900 में। तो 1900 से लेकर 2000 साल के बीच के समय को ही तो हम लोग बोलते हैं 20वीं सदी, यानी कि ये yojino montale जो है ये 20वीं सदी के शायर हैं। पैदाइश कहाँ हुई थी? 1896, कब हुई थी? 1896 में। और कहाँ हुई थी? तो जेनेवा में। yojino montale की पैदाइश 1896 में जेनेवा नाम के जगह में हुई थी। याद रखिएगा, ये भी पूछ सकता है और इनफैक्ट पूछा भी गया है ऑब्जेक्टिव में कि yojino montale की पैदाइश कहाँ हुई थी, ऑप्शन में दिया रहता है जेनेवा।
ठीक है, आगे बढ़िए। 1915 में महज़ 19 साल की उम्र में, कितने साल की उम्र में? 19 साल की उम्र में पहला इनका शेरी मजमुआ शाये हुआ, यानी कि इनका सबसे पहला शेर व शायरी का किताब प्रकाशित किया गया। ठीक, और 1975 में उन्हें नोबेल इनाम से नवाजा गया, इनको नोबेल इनाम भी मिला। तो ये था yojino montale के बारे में कुछ डिटेल्स। अब हम अब हम लोग समझते हैं zahidah zedi यानी कि मुतरजिम जो कि ट्रांसलेटर है, इनके बारे में कुछ जान लीजिए। zahidah zedi एक शायर भी हैं, तनकीद निगार भी है, यानी कि तनकीद भी लिखा करते हैं, और ड्रामा निगार भी है, यानी कि ड्रामा भी लिखा करते, ड्रामा भी लिखते हैं ये। और तनकीद किसे कहते हैं मैं आप लोग को हज़ार बार बताई हूँ, कितना बार बताई हूँ तो आप लोग जानते होंगे, अगर जानते हैं तो कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा कि तनकीद किसे कहते हैं। ठीक है, तो zahidah zedi शायर भी हैं, तनकीद निगार भी है और ड्रामा निगार भी है। ठीक है, और अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के शोबा अंग्रेजी से प्रोफेसर के ओहदे से सबक दे सबकदोश भी हुए हैं ये। zahidah zedi जो है ना वो अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के शोबा उर्दू, शोबा अंग्रेज़ी यानी कि इंग्लिश के डिपार्टमेंट के ये प्रोफेसर के ओहदे से, यानी कि प्रोफेसर के पोस्ट पर से ये रिटायर हुए हैं, यानी कि ये प्रोफेसर के पोस्ट पर भी जॉब किए हैं, फिर वहाँ से इनका रिटायरमेंट हो गया। और ये ज़्यादातर जो है ना शेर व शायरी की तरफ मुतवज्जह हुए और उसके बाद से तनकीदी तनकीद निगारी भी किए हैं ये और ड्रामा भी लिखे हैं। तो देखिए इनके कुछ शेरी मजमू यानी कि शेर व शायरी का किताब का नाम दिया गया है आप लोगों के बुक में, जैसे कि ज़हर हयात, धरती कालम्स, संग जाँ, ये सब क्या है, ये zahidah zedi की लिखी हुई शेर व शायरी की किताब है, किताब है शेर व शायरी का। और एक इनका ड्रामा का भी किताब है, ड्रामा का मजमुआ जिसका नाम है दूसरा कमरा। तो ये था yojino montale और zahidah zedi के बारे में कुछ डिटेल्स जो आप लोग को याद रखना है। अब आप लोग इस नज़्म यानी कि इस कविता को नहीं भी पढ़ेंगे ना तो कोई दिक्कत नहीं है, जो इम्पोर्टेंट है, जहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है और इनफैक्ट पूछा जा चुका है, वो सारा चीज़ मैं आप लोग को बता दी। ठीक है, ये आप लोग नज़्म को नहीं भी पढ़ेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि आज तक इस कविता से, इस नज़्म से क्वेश्चन ना पूछा गया है और ना ही मुझे लगता है आगे पूछा जाएगा। ठीक है, तो जो इम्पोर्टेंट था वो मैं आप लोगों को बता दी, लेकिन फिर भी मैं आप लोगों को इस नज़्म का खुलासा कर देती हूँ। देखिए, हम नहीं जानते, हम लोग क्या नहीं जानते, हम अपना भविष्य यानी कि फ्यूचर, फ्यूचर को उर्दू में कहते हैं मुस्तकबिल, तो हम अपना फ्यूचर नहीं जानते हैं कि आगे हमारी ज़िंदगी में होने क्या वाला है। तो इसी चीज़ के बारे में yojino montale इस चैप्टर में बताने की कोशिश किए हैं और बताए हैं कि हम नहीं जानते कि हमारा जो आने वाला भविष्य है, हमारा जो आने वाला फ्यूचर है वो कैसा होगा, गम में डूबा होगा या फिर खुशियों से भरा होगा, ये मैं नहीं जानता। देखिए, मैं आप लोगों को एक मिनट पढ़कर भी बता दे रही हूँ। देखिए, हम नहीं जानते हैं कि कल कैसी होगी, मुसर्रत से पुर या गम के धुंधलकों में लिपटी हुई, हम नहीं जानते कि हमको यह राह पुरपीच व ख़म नोबा नौवादियों के सारो शबाब आफरी मुर्ग वज़ारों में ले जाएंगी या कि पुरहौल व तारीक पाताल में। देखिए मतलब वही बात लिखी गई है कि हम नहीं जानते हैं कि हमारा जो आने वाला कल कैसा होगा, गम से भरा होगा या फिर खुशियों से भरा होगा, ये मैं नहीं जानता। हमारा जो आने वाला कल है वो पहाड़ों घाटियों में लेकर जाएगी या फिर अंधेरे पाताल में लेकर चली जाएगी, ये हम लोग नहीं जानते हैं। इसी नज़्म में yojino montale आगे लिखे हैं, जब आप लोग इस कविता को पढ़ेंगे तो मालूम चलेगा कि yojino montale ये बात बताने की कोशिश की है इस नज़्म में कि हाँ, ये तो बात सही है कि कोई भी इंसान अपने फ्यूचर, अपने मुस्तकबिल के बारे में नहीं जानता है, लेकिन हर इंसान एक ना एक उम्मीद के सहारे अपनी ज़िंदगी को जी लेता है। उसके पास कोई ना कोई एक उम्मीद होती है जिसके सहारे जो है ना वो अपनी ज़िंदगी को जी पाता है। जैसे कि मान लीजिए आप लोग ट्वेल्थ क्लास की तैयारी कर रहे हैं। क्यों ट्वेल्थ क्लास की तैयारी कर रहे हैं? क्योंकि आप लोग के पास एक उम्मीद है कि मैं ट्वेल्थ क्लास में बहुत ही अच्छा मार्क्स लेकर आऊँगा या फिर ट्वेल्थ क्लास में बहुत अच्छा मार्क्स लेकर आऊँगी। इसी उम्मीद के सहारे ना आप लोग ट्वेल्थ क्लास की तैयारी कर रहे हैं और उसके साथ साथ आप अपनी ज़िंदगी को भी जी पा रहे हैं। ठीक है, जब आप लोग ट्वेल्थ क्लास क्रैक कर लेंगे, ट्वेल्थ क्लास में आप लोग का बढ़िया मार्क्स आ जाएगा, तो फिर उसके बाद आप लोग सोचेंगे कि मुझे क्या करना है, फिर उसका एक उम्मीद लगा लेंगे कि मैं ये कर लूँगा और फिर उसकी तैयारी करना शुरू कर देंगे और उस उम्मीद के सहारे आप ज़िंदगी को जीते भी रहेंगे। तो इसी तरह हर इंसान के पास एक कोई ना कोई उम्मीद होती है जिसके सहारे वो अपनी ज़िंदगी को जी पाता है और पूरी ज़िंदगी जी लेता है। तो उसी तरह yojino montale जो है ना, वो भी अपनी ज़िंदगी में कोई एक उम्मीद ढूंढ रहे हैं जिसके ज़रिए, जिसके सहारे वो अपनी पूरी ज़िंदगी को जी पाए। तो यही सारी चीज़ें बताने की कोशिश की है, कुछ खास नहीं है। तो ये था पूरा आप लोगों का नज़्म, जो कि इम्पोर्टेंट है वो आप लोगों को याद रखना है। जो जो मैं इम्पोर्टेंट करके बताई वो सारा चीज़ याद रखना है, ठीक। तो यहीं पर होता है आप लोग का चैप्टर नंबर 17 कंप्लीट। कोई भी कंफ्यूजन हो इससे रिलेटेड आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। बाकी मैं आप लोग को जो कुछ भी समझाई अगर समझ में आया तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और लाइक करने के बाद आप लोग को सबसे ज़्यादा शेयर करना है अपने पड़ोसी, अपने दोस्तों के पास, जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा शेयर कीजिए। और हाँ, अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। सब्सक्राइब कर लेने के बाद बेल आइकन यानी कि घंटी को दबाकर ऑल का ऑप्शन क्लिक कर लेना है। उससे होगा ये कि मेरी रोज़ आने वाली ऑल वीडियो का ऑल नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचेगा, ठीक। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।